Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Diwali special बहुत ही एक टेस्टी रेसिपी, जिसे हम मिनटों में बना के तैयार करेंगे, वो भी बिना गैस जलाए। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाया जाता है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है एक ग्राइंडिंग जार। अब उसमें हम डालेंगे आठ से दस काजू और अब उसमें डालना है हमें आठ से दस ही बादाम। आप यहाँ पे इन दोनों की क्वांटिटी घटा या बढ़ा भी सकते हैं। ढक्कन लगा के दोनों को बहुत अच्छे से हम पीस लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इन दोनों का बहुत अच्छा सा फाइन सा पाउडर बन के तैयार हो गया है। अब एक कटोरी लेंगे और उसमें सभी मिक्स को निकाल के अलग रख देंगे। तो फ्रेंड्स, आप चाहें तो यहाँ पे मखाने भी ले सकते हैं या फिर आपको कोई और ड्राई फ्रूट्स अच्छा लगे तो आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब वही वाला जार हम दोबारा से लेंगे और उसमें डालेंगे हम आधा कप चीनी। तो यहाँ पे आप चीनी की मात्रा घटा या बढ़ा सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, पर मैंने इसमें आधा कप डाली है, वो बिल्कुल फिट रहती है फ्रेंड्स। साथ में ही यहाँ पे तीन इलायची डाल देंगे अच्छे फ्लेवर के लिए और ढक्कन लगा के इसका भी बिल्कुल फाइन पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल फाइन पाउडर है। अगर आपके पास पहले से ही पाउडर शुगर रखी है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब दोबारा से हम लेंगे एक बड़े साइज़ का मिक्सिंग बाउल
और इसके बाद हम सारे चीनी के पाउडर को इस तरह छान लेंगे।
क्योंकि जो हम रेसिपी बनाने वाले हैं उसमें चीनी के क्रिस्टल नहीं होने चाहिए फ्रेंड्स, इसलिए इसे छानना बहुत ज़रूरी है। देखिए वैसे तो चीनी में कुछ नहीं निकला है, बस जो हमने इलायची डाली थी उसका ही छिलका है और उसे हमने छान के कर दिया है अलग। और अब जो हमने ड्राई फ्रूट्स पीस के रखे थे वो भी इसमें ही डाल देंगे। अब साथ में ही डालेंगे यहाँ पे आधा कप भर के फ्रेश मलाई। तो ये बिल्कुल फ्रेश मलाई है जो दूध के ऊपर आ जाती है, बस वही वाली है। आपको भी बिल्कुल फ्रेश मलाई यहाँ पे यूज़ करनी है। मलाई डालने के बाद सभी के साथ इसे बहुत अच्छे से आप मिक्स कर दें और इसे अच्छे से फेंट लें। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही easy recipe है, झटपट से बन जाती है। इस त्योहारों पे जो आने वाले त्यौहार हैं उन पे आप इन्हें पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। घर में ही सभी को बहुत पसंद आएंगी फ्रेंड्स। और इसे खाने के बाद तो आप बिल्कुल नहीं बता पाएंगे कि आपने इन्हें मुरमुरों से तैयार किया है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने वही वाला मिक्सी का जार दोबारा से ले लिया है और इसमें हम डालेंगे अब दो कप भर के मुरमुरे। ये इजीली त्योहारों पे बाज़ार में मिल जाते हैं, वैसे भी मिल जाते हैं, पर दिवाली वगैरह पे तो ये खूब बाज़ार में सभी जगह मिलते हैं, तो ये इजीली आपको मिल जाएंगे मार्केट में। बस इस तरह दो कप भर के मैंने मिक्सी में डाल दिए हैं और ढक्कन लगा के अब इन्हें भी हम पीस लेंगे।
तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका बिल्कुल फाइन पाउडर बन के तैयार है। तो एक बार मैं इसे भी छान के ही इसमें डालूँगी। वैसे बिल्कुल फाइन पाउडर है, आपको छानने की ज़रूरत है नहीं, पर अगर आपको लगे कि मिक्सी अच्छे से नहीं ग्राइंड करती है तो आप इन्हें छान लें। अब सभी को बहुत अच्छे से हम यहाँ पे करेंगे मिक्स। तो फ्रेंड्स, अगर आपको लगे कि आपका बैटर जो है थोड़ा सा हार्ड है यहाँ पे, तो आप यहाँ पे दूध के एक दो छींटे लगा सकते हैं। और अगर आपको लगे कि बैटर थोड़ा सा लूज़ हो गया है तो इसमें आप आधा कप मुरमुरे और लीजिए, उन्हें भी अच्छे से पीस लीजिए और छान के इसमें डाल दीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और जो हमारा मिक्स है वो अब लगभग सेट हो गया है। तो यहाँ पे इसे सेट करने के लिए मैंने इस तरह का एक प्लास्टिक का डब्बा ले लिया है और उसमें हम लगाएंगे बटर पेपर। और बटर पेपर लगाने के बाद इसे देसी घी से अच्छे से ग्रीस कर देंगे। आप चाहें तो किसी और कुकिंग ऑयल से भी इसे ग्रीस कर सकते हैं। और ग्रीस करने के बाद अब इसमें हम अपनी मिठाई जमाने वाले हैं, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बनती है फ्रेंड्स। अगर आपने कभी नहीं बनाई है तो एक बार इस दिवाली आप इसे ज़रूर ट्राई करें। मेरी गारंटी है फ्रेंड्स, जब आप ये मिठाई किसी को भी खिलाएंगे तो कोई ये नहीं बताएगा कि आपने इन्हें मुरमुरों से तैयार किया है, और जिसे भी आप ये बताएंगे वो सुन के चौंक ही जाएगा, क्योंकि इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है कि मैं आपको बता नहीं सकती। जब आप खाएंगे ना तभी आपको इसका टेस्ट पता चलेगा। तो अब सभी मिक्स को लेंगे और इस तरह डब्बे में डाल देंगे और स्पैचुला की मदद से इसे कर देंगे बिल्कुल प्लेन। और प्लेन करने के बाद हम इसे 10 मिनट के लिए रख देंगे फ्रिज में, या फिर आप बाहर ही छोड़ सकते हैं, बाहर भी ये बहुत अच्छे से सेट हो जाती है फ्रेंड्स। तो अगर आपको आज की मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो नीचे एक लाइक का बटन दिया हुआ है, उसे ज़रूर प्रेस करें और इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। तो देखिए यहाँ पे ये बहुत अच्छे से बराबर हो गया है और मैं इसे अब 10 मिनट के लिए छोड़ देती हूँ रेस्ट पे। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे 10 मिनट भी कंप्लीट हो गए हैं और ये बहुत अच्छे से सेट हो गया है। तो चलिए अब इसे कर लेते हैं डीमोल्ड। बस इसे उल्टा करेंगे और 2-3 बार टैप टैप करके इसे बाहर निकाल लेंगे। अब हल्के हाथों से इसका बटर पेपर हटा दीजिए और अब इसकी हम करेंगे कटिंग। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप चाहें तो इस पे चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं या फिर अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट्स भी लगा सकते हैं। तो इसे कट करने के लिए मैंने यहाँ पे इस तरह के कुकी कटर ले लिए हैं। अगर आपके पास हो तो आप इस तरह कट कर लें, वरना आप इसे अपनी किसी भी मनचाही शेप में भी कट कर सकते हैं। तो मैंने पहले इसे राउंड शेप में कट किया है कुकी कटर की मदद से, जिससे कि ये आराम से निकल जाएगा अच्छे शेप में। तो देखिए बस अब साइड का जो पोर्शन है उसे मैं हटा दूंगी इस तरह, और जो बीच वाला पार्ट है उसे हम निकाल लेंगे। तो इस तरह ये बिल्कुल गोल शेप में पेड़े की जैसे बनके तैयार हो जाते हैं फ्रेंड्स, जैसे हम मार्केट से पेड़े लेके आते हैं उसी तरह।
देखिए फ्रेंड्स, कितनी इजीली ये निकल के आ गया है और शेप कितनी अच्छी आई है इसकी। तो देखिए, पहले तो मैं इन्हें सभी को इस तरह बना के तैयार कर लूँगी और जो हमारा साइड वाला मिक्स रह जाएगा ना, उसे मैं कंटेनर में डाल के दोबारा से सेट कर लूँगी। देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है, एकदम छूते ही टूट रही है, बहुत ही सॉफ्ट है, एकदम मुंह में घुल जाने वाली और टेस्ट तो इसका एकदम लाजवाब है फ्रेंड्स। और आपने देखा कि इसे बनाने के लिए हमने घी भी नहीं डाला, मावा, मिल्क पाउडर, पनीर किसी का भी यूज़ नहीं किया। बस घर में रखे हुए सामान से ही हम इसे झटपट तरह से पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं, वो भी बिना गैस जलाए। तो है ना मज़ेदार रेसिपी इस दिवाली के लिए। तो आपको अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे ज़रूर सपोर्ट करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं इसी तरह की और नई नई वीडियोस आपके लिए लाती रहूँगी। तो देखिए, इसी तरह मैंने सभी को पहले निकाल के रख लिया है फ्रेंड्स। देखिए, और जो मिक्स बचा था हमारा उसे मैंने इस तरह डब्बे में सेट कर लिया है। तो चलिए अब इसे भी मैं दो पार्ट में डिवाइड कर लूँगी इस तरह छोटे-छोटे पीसों में। देखिए फ्रेंड्स, आप अंदर से देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना ज़्यादा अच्छा आया है, एकदम दानेदार। अब मैं इसे थोड़ा सा गार्निश करूँगी। तो यहाँ पे मैंने पिस्ता को बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करके रखा है, बस इसी से हम इसे गार्निश कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे काजू लगा सकते हैं, बादाम या फिर चांदी का बर्फ भी लगा सकते हैं, या फिर आपके पास कुछ नहीं है तो आप इन्हें प्लेन भी खा सकते हैं। टेस्ट में तो कोई फ़र्क नहीं आएगा फ्रेंड्स, बस लुक वाइज ये थोड़े से अच्छे लगते हैं। किसी को अगर आप सर्व कर रहे हैं तो आप लगा सकते हैं, वरना कोई ज़रूरत नहीं है। तो देखा दोस्तों आपने कितना आसान है इसे बनाना, झटपट से बनके तैयार हो जाती है। कभी भी आपका मीठा खाने का मन हो और घर में मीठा ना हो तो झटपट सिर्फ पाँच मिनट में आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं। तो ये तो हमारी बनके तैयार हो गई है। तो चलिए अब इसकी प्लेटिंग भी कर लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसकी प्लेटिंग भी कंप्लीट हो चुकी है और कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है ना। कोई भी नहीं बताएगा कि इसे आपने घर पे बनाया है, सभी यही कहेंगे कि आप इसे कौन सी दुकान से लेकर आए हैं। तो फ्रेंड्स, हमने जो डब्बे में दोबारा से सेट की थी वो भी बर्फ़ी सेट हो गई है और उसकी भी हम कटिंग कर लेते हैं। तो इस तरह पहले मैंने इसे स्क्वायर पीस में कट किया था और उसके बाद बीच में से एक एक कट इसमें और लगा दिया है। तो देखिए, आप इसे कैसा भी शेप दे सकते हैं अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग, और ये सभी शेप में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की मेरी वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये अच्छी लगी हो और अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.